दोस्तों, आपने अपनी लाइफ में मैजिक ट्रिक्स तो जरूर देखे होंगे, चाहे वो टीबी में हो या रियल लाइफ में जादूकरों की इन बहतरीन जादू इकलाओं का हर कोई दीवाना होता है क्योंकि ये जादूगर ऐसे कमाल के कारणा में कर दिखाते हैं जो बिलकुल असंभो होते हैं टोपी के अंदर से खरगोस निकालना, पानी पर चलना, हवा में उड़ना और चीजों को गायब कर देना ये तो कुछी मैजिक है, जो जादूग और अक्सर दिखाते हैं, पर आपने कभी ये सोचा है कि ये लोग ऐसा कैसे कर पाते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको वो पुराने और बोरिंग मैजिक नहीं दिखाने वाले, जिन से अब बोर हो चुके हैं आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे अमेजिंग मैजिक टिक्स दिखाएंगे जो आपने सायद ही पहले देखे होंगे और साथ ही में हम आपको इन मैजिक टिक्स के पीछे का राज भी बताएंगे कि आखिर ये की कैसे जाती है तो हर बार की तरह इस बार भी आप से म मेरा निवेदन है कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल ओनर आफ थॉर्ट्स हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके घंटी को भी दबा दीजिए तो आईए अब चलते हैं इस जादूई सफर पर दोस्तों अगर आपने हैरी पॉर्टर मुवी देखी है तो उसमें आपने ये भी जरूर देखा ही होगा कि उसमें लोग दोड़ते हुए एक दिवार के अंदर घुश जाते हैं पर हमारा ये जादूगर असल में भी उस जादू को कर सकता है क्यों भाई यकीन नहीं हुआ क्या तो खुदी देख लीजिए सबसे पहले ये जादूगर दर्सकों में से एक लड़की को ये देखने के लिए बुलाता है कि दिवार असली है या फिर नकली जब उसको यकीन हो जाता है कि दिवार असली है तब जादूगर दिवार की एक साइड से अंदर घुश जाता और हमें उसकी परचाई अंदर जाते वे नजर आती है और फिर वो दूसरी तरफ से निकल भी आता है पर ऐसा वो कैसे कर पाता है असल में जब जादूगर के साथ की लड़कियां उसको इस फ्रेम में कवर कर देती हैं तो वो बड़ी चतुराई से दूसरी तरफ से बाहर नि क्या आपने कभी कॉफी को सिकों में बदलते देखा है अगर नहीं तो ये देखिए इस कमाल की मैजिक ट्रिक को देखकर कोई भी चौक जाएगा पर इस ट्रिक को करना बेहद ही आसान है आप भी इसे करके अपने दोस्तों को हैरान कर सकते हैं इसके लिए आपको दो कप ल अपनी उंगली से नीचे मौजूद स्पंज को ऊपर पुस करना है जिससे छोटा कब ऊपर आ जाएगा और कॉफी साइड से नीचे निकल जाएगी और इस पंज उसे सोख लेगा यदि आप हिस्ट्री चैनल देखते हैं तो आपने डाइनमो की मैजिक ट्रिक्स तो जरूर देखी होगी ये कमाल का जादुगर अपनी कमाल की मैजिक ट्रिक्स के लिए दुनिया भर में जाना जाता है एक बार इसने एक लड़के का फोन लेकर उसको इस तरह मरोडा कि उसका आधा हिस्सा पीछे की तरफ घूम गया जिसे देखकर वहां मौजूद सभी लोग चौक गये पर ऐसा उसने कैसे किया असल में डाइनमो ने फोन लेते ही अपने हाथों से उस पर एक ऐसा श्टीकर लगा दिया जो फोन की एक भाग के जैसे ही दिखता था और ये काम उसने इतनी चतुराई से किया कि किसी को उसका पता ही नहीं लगा और बाद में उसने ये श्टिकर हटा कर वो फोन उस लड़के को वाफस कर दिया आपने अक्सर टीवी में जादूगरों को पानी के उपर चलते देखा ही होगा है ना? और आप सोचते रह जाते होंगे कि आखिर वो ऐसा कैसे कर लेते हैं? क्या सच में उनके पास कोई जादूई सकती है? अगर आपने ये मैजिक ट्रिक कभी गोर से देखा है तो आप नोटिस करेंगे कि इस जादू को करते समय जादूगर कभी भी बिल्कुल साफ पानी के उपर नहीं चलते वो ऐसा तालाब या एक ऐसी नदी चुनते हैं जिसका पानी थोड़ा सा गंदा हो ऐसा इसलिए क्योंकि वो असल पानी के उपर नहीं चलते वो प्लास्टिक के एक प्लेट फॉर्म के उपर चलते हैं जो गंदे पानी में किसी को दिखाई नहीं देता और इसी बात का जादूगर फाइदा उठागर हमें गुमराह करपाने में सफल हो जाते हैं तो दोस्तों जब अगली बार आप से कोई इस मैजिक ट्रिक के बारे में पूछे तो आप उसको इस ट्रिक का सीक्रेट जरूर बताएं दोस्तों आपने ऐसे कई जादूगरों को टीवी में देखा होगा जो एक छडी के सहारे साधना की पोजीशन में बैट कर हवा में उड़ते नजर आते हैं तो क्या आपको पता है कि वो ये अजीबो गरीब कारणामा कैसे कर लेते हैं असल में ये हवा में नहीं बलकि एक श्टील के फ्रेम के उपर बैटे होते हैं जो कि इनके कपड़ों के अंदर छुपा होता है और ये श्टील का फ्रेम उनकी उस छडी से जुड़ा होता है जिनको वो हाथ से पकड़े रहते हैं इस जादू को करने के लिए इन्हें ज़्यादा कपड़े पहनने की जरूरत होती है जिससे वो उस इस्टील फ्रेम को अपने कपड़ों के अंदर छुपा सकें तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो और आप आगे भी ऐसी ही exciting और interesting वीडियो हमारे चैनल पर देखना चाहते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल Honor of Thoughts हिंदी को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी जरूर दबाईए साथ ही में इस वीडियो को लाइक सेयर करके वीडियो के बारे में अपने बिचार हमें कमेंट करके भी बताईए फिर मिलेंगे एक नई दिल्चस वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार